नमस्कार दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि अगर आप भी आपका भी फ़ोन hang करता है, यानी कि मान लीजिए आपका फ़ोन जो है चलते चलते हीट हो जाता है और hang करता है, कभी-कभी अपने आप चलने लगता है, या फिर कुछ ऐसा सिस्टम आता है कि मान लीजिए कोई आप ऐप यूज कर रहे हैं और फिर पावर बटन का इस्तेमाल करते हैं, यानी कि कोई बाइक बैक बटन का इस्तेमाल करते हैं और काम नहीं करता है, बैक बटन भी बैक नहीं होता है, बीच वाली जो बटन होती है यानी कि मेन बटन जो होम स्क्रीन पर लेकर आती है, मैं उस वो भी काम नहीं कर रही है। तो आज के वीडियो में हम पर्सनली बतलाएंगे आपको कि कैसे सॉफ्टवेयर के हिसाब से आप इन सभी Settings को मैनेज कर सकते हैं और कैसे आप इन सभी Settings के लिए एक जैसा कि हीटिंग प्रॉब्लम है या hanging problome है उसे नॉर्मल कर सकते हैं या ख़त्म भी हो सकता है। अगर आपका फ़ोन नया है और कुछ सेटिंग से प्रॉब्लम है तो तब तो ख़त्म हो जाएगा, लेकिन अगर जैसे कोई अंदर सॉफ्टवेयर रिलेटेड दिक्कत तो होगी ही होगी अगर फ़ोन hang कर रहा है तो। लेकिन अगर जैसे हार्डवेयर रिलेटेड दिक्कत है तो आप चेक कर सकते हैं इस तरह से। अगर इसके बावजूद भी आपको दिक्कत समान रहती है तो आपको फिर से किसी इलेक्ट्रॉनिक रिपेयरिंग शॉप पर यानी मोबाइल रिपेयरिंग शॉप पर जाना पड़ेगा और उसे दिखाना पड़ेगा। लेकिन आप उससे पहले आप चेक कर सकते हैं कि आपके फ़ोन में दिक्कत क्या है। सबसे पहले आपको एक सेटिंग कर लेनी है जो कि किसी भी फ़ोन में करना ज़रूरी होता है, क्योंकि उससे होता क्या है कि आपका फ़ोन रखा हुआ होता है, फिर भी अगर आप कुछ भी करते हैं तो आपका फ़ोन ऑटोमेटिक वो काम करता रहता है, जिससे कि आपके फ़ोन पर काफ़ी लोड आता है। एक तो आप यूज कर रहे हैं तब और वो पीछे से एक बैकग्राउंड में अपना काम कर रहा है वो, तो उसे आप कर सकते हैं कि बंद कर सकते हैं, जिससे कि आपको ऐसा नहीं है कि बंद कर देंगे तो आपका फ़ोन में कोई दिक्कत होगा, नहीं, उससे कोई आपको लेना देना नहीं है, लेकिन वो फ़ोन ऑटोमेटिक वो काम करता है। तो उससे पहले आपको करना क्या है कि आपको जीपीएस का या लोकेशन का ऑप्शन आपको ऊपर से स्क्रॉल करने के बाद मिलेगा, उस पर आपको कुछ देर तक प्रेस करके रखना है। जैसे ही उस पर आप प्रेस करके रखेंगे तो आपको एक ऑप्शन मिलेगा स्कैनिंग का या फिर लोकेशन स्कैनिंग, कुछ भी आपको मिल सकता है, उस पर क्लिक कर लेना है। ऑप्शन आपको ढूंढना है वाईफाई स्कैनिंग और ब्लूटूथ स्कैनिंग आपको दिखाई दे रहा होगा, इसको आपको ऑफ कर देना है दोनों को। होता क्या है कि आपका फ़ोन जो है आप यूज करते हो तब भी, नहीं करते हो तब भी ऑटोमेटिक स्कैनिंग पर रहता है, तो उससे आपका लोकेशन आप जैसे कि कोई भी मैसेज होता रहता है लोकेशन का, अगर आप देखते हैं कि कभी कभी आप फ़ोटो लेते हैं, एक साल बाद आपको मैसेज आता है कि आपने वाराणसी में फ़ोटो ली थी, लखनऊ में फ़ोटो ली थी, तो इससे आपको कोई लेना देना तो होता नहीं है और बेसिकली आपका फ़ोन hang करता है, तो आप उसे ऑफ़ कर सकते हैं। और रही बात इससे अगर आपका फ़ोन नहीं सही होता है, अगर आपका फ़ोन ऑटोमेटिक चल रहा है या ज़्यादा hang कर रहा है तो और आपको कोई इमरजेंसी काम है तो आप कर सकते हैं कि अपने फ़ोन को रिबूट कर सकते हैं। रिबूट करने के लिए या रिस्टार्ट का ऑप्शन देता है आपको। पावर बटन जो होती है जिससे आप मोबाइल को ऑन या ऑफ करते हैं, उसको कुछ देर तक प्रेस करके रखना है। जहां आप स्विच आपका ऑप्शन मिलता है वहीं पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा जैसे कि रीस्टार्ट या रिबूट का, उस पर आपको क्लिक कर लेना है। जैसे आप रिस्टार्ट या रिबूट करेंगे आपका फ़ोन पंद्रह से बीस सेकेंड या आधा मिनट में तीस, जैसे एक मिनट में अपने आप ओपन होगा और सभी Settings जो होती हैं छोटी मोटी उनको सही कर देता है और आपका फ़ोन कम से कम आधे घंटे तो बिना hang के चलेगा ही चलेगा। अगर आपको कोई इमरजेंसी काम है तो आप उस आधे घंटे में कर सकते हैं, लेकिन प्रयास कीजिए कि अगर आपका फ़ोन बार बार ऐसा कर रहा है तो उसे एक बार जैसे कि या तो फ़ोटो ज़्यादा लोड है तो उसे डिलीट कर दीजिए, अपडेट्स हैं, ऐप्स अपडेट है तो उसे अपडेट कर दीजिए, समय समय से अपडेट करते रहिए।
और सॉफ्टवेयर अपडेट है यानी कि सिस्टम अपडेट है तो उसे भी करते रहिए समय समय से, क्योंकि रिबूट एक छोटा सा ऐसा हल है जिससे कि आप पंद्रह से बीस मिनट तीस मिनट अपना फ़ोन अच्छे तरीके से यूज कर सकते हैं। लेकिन ये परमानेंट तरीका नहीं है कि आप रिबूट कर लेंगे तो आपका फ़ोन हमेशा सही चलेगा, लेकिन आपको इमरजेंसी काम है तो आप इस तरह से यूज कर सकते हैं ऐसे फ़ोन को रिबूट करके। और छोटी मोटी कोई प्रॉब्लम हो गई है, जैसे छोटी मोटी सेटिंग है, आपको समझ नहीं आ रहा है कि इसे कैसे सही किया जाए, तो आप रिबूट कर सकते हैं। रिबूट और रिस्टार्ट अलग होता है, काफ़ी लोग इससे डरते हैं कि रिबूट कर देंगे या रिस्टार्ट कर, अरे रीसेट और रिस्टार्ट काफ़ी अलग होता है। रिबूट और रिस्टार्ट एक ही बात को कहते हैं, लेकिन रीसेट जो होता है वो फ़ोन को आपके सारी मेमोरी को क्लीन कर देता है, यानी कुछ फोटो आपके फ़ोन में नहीं बचेगा। और वो भी रीसेट करने का अलग अलग तरीका होता है, उस पर भी हमने एक अलग से वीडियो बनाई हुई है इसी चैनल पर, आप जाकर उसे देख सकते हैं। लेकिन रिबूट करने में आपके सब कोई भी इमेज नहीं डिलीट होती है, यानी कि रिस्टार्ट करने में, और कोई भी ऐसा आपका वीडियो डिलीट नहीं होता है, कुछ भी डिलीट नहीं होता है, सब कुछ वैसा का वैसा ही रहता है। केवल छोटी मोटी Settings जो होती हैं फालतू की, वो फ़ोन अपने आप सही कर देता है, जिससे कि आपका फ़ोन जो है कुछ देर तक सही चलता है। लेकिन आपको चाहते हैं कि ऐप्स अपडेट और सॉफ्टवेयर अपडेट कैसे किया जाए, तो उस पर भी हमारे चैनल पर वीडियो है, अगर आपको नहीं पता है, अगर आप जानते हैं तो आप कर लीजिए, समय समय से करते रहिए सॉफ्टवेयर अपडेट और प्लस जैसे कि ऐप्स अपडेट। और होता क्या है कि आप जब फ़ोन को जैसे ज़्यादा hang कर रहा है तो उसका पर्सनल रीज़न होता है दोस्त की, जैसे मान लीजिए आप किसी फ़ोन को चार्ज में लगाकर इंटरनेट यूज करते हैं, या फिर अपने फ़ोन को चार्ज में लगाए लगाए जैसे कि यूज करने यूज कर रहे हैं, बार बार ऐसा कर रहे हैं, तो आपका फ़ोन पक्का hang करेगा, कितना महंगा फ़ोन हो आपका। और दूसरी बात यह है कि अगर आपका फ़ोन इंटरनेट ऑन है और आपने उसी तरह से चार्ज में लगा दिया है तो भी आपका फ़ोन हीट होगा और hang करेगा। और तीसरी बात कि अगर आप फ़ोन को हमेशा इंटरनेट ऑन रखते हैं, अगर आपका फ़ोन थोड़ा सा नॉर्मल है यानी कम कम रैम और जैसे कि स्टोरेज का है, तो आपका फ़ोन hang करेगा। आप अपने इंटरनेट को ऑफ रखें, जब यूज हो तभी इंटरनेट को ऑन करें, फिर ऑफ कर दें। और जैसे मान लीजिए मेरे फ़ोन में यहाँ पर ब्लूटूथ, वाईफाई, इस बहुत सारी Settings जो हैं ऑन हैं, तो आप उसे ऑफ करके रखें या ऑन ना रखें, जब ज़रूरत हो तभी ऑन करें, क्योंकि जब आपका फ़ोन पुराना हो जाता है तो इन सभी Settings को उसके लिए मैनेज करना थोड़ा सा हार्ड वर्किंग हो जाता है। तो आप इन सब चीज़ चीज़ों से बचें और जो होता है जितना हो सके प्रयास करें कि आपका जो फ़ोन है कम से कम धूप में इस्तेमाल करें। धूप में इस्तेमाल करने से होता है क्या है कि आपका स्क्रीन जो होता है फुल स्क्रीन जैसे लाइट होती है, मान लीजिए मेरा लाइट अभी इतना पर है, इसको मैं इतना बढ़ा दे रहा हूँ, तो इतना बार आपका फ़ोन ऑटोमेटिक कोई भी फ़ोन हीट होता है और hang भी करता है अगर आप फुल लाइट में यूज कर रहे हैं तो। अगर आपके फ़ोन में किसी किसी फ़ोन में ऑटो ब्राइटनेस का ऑप्शन आता है यहाँ पर बगल में, आप उसका यूज कर लें। जब आप धूप में होंगे तो ऑटो ब्राइटनेस के हिसाब से वो फ़ोन सेंसर के ऊपर जो होता है, कैमरा के बगल में सेंसर होता है, उसके माध्यम से ऑटो ब्राइटनेस अपना ऊपर नीचे करता रहेगा। रात्रि में यूज करेंगे वो नॉर्मल कर देगा और दिन में कहीं धूप में यूज करेंगे तो ऑटोमेटिक वो धूप के हिसाब से अपना जो कि स्क्रीन का फोकस बढ़ा देगा। तो आप ऑटो ब्राइटनेस का ज़रूर यूज करें, अगर नहीं है तो अपने हाथ से ही मैनेज करते रहें, अन्यथा एक अंदर सेटिंग होती है ऑटो ब्राइटनेस के अंदर जाने पर भी मिलते हैं, आप उसे जाकर एक्टिवेट कर सकते हैं। और आपको वीडियो कितना इन्फॉर्मेटिव लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं और चैनल को ज़रूर Subscribe करें ताकि हम ऐसे ही रोचक वीडियो लेकर आते रहें। और आपको किसी भी अपडेट की ज़रूरत हो तो हमें कमेंट करके बतलाएँ, उस पर हम वीडियो बनाने का पूरा प्रयास करेंगे। मिलती हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।